विश्व योग दिवस के मौके पर ताजनगरी में लाखों लोगों ने योगाभ्यास किया। फतेहाबाद में भाजपा नेता पूर्व मंत्री रामसकल गुर्जर के फार्म हाउस पर सैकड़ों लोगों ने योगा गुरु स्वामी अवतार देव के निर्देशन में योग क्रियाओं का अभ्यास कर निरोग रहने के गुर सीखे। आठवें विश्व दिवस पर आगरा जनपद में आठ लाख लोगों के अभ्यास का लक्ष्य निर्धारित किया गया था, जिसके लिए व्यापक तैयारी भी की गई थी। लेकिन इसे पीएम मोदी का प्रताप कहें या उनकी अपील का असर, ताजनगरी के हर सरकारी ऑफिस, पार्क, निजी फार्म हाउस और गांव देहात में लोग सुबह छह बजे से सात बजे तक योगाभ्यास करते नजर आए। फतेहाबाद में पूर्व मंत्री रामसकल गुर्जर के फार्म हाउस पर एक हजार से अधिक लोगों ने योगा गुरु के निर्देशन में योगाभ्यास किया। योग से निरोग रहने का ऐसा प्रचार फतेहाबाद कस्बा और गांव देहात में किया गया कि लोग सुबह छह बजे ही फतेहाबाद शमशाबाद बाईपास स्थित पूर्व मंत्री वरिष्ठ भाजपा नेता रामसकल गुर्जर के फार्म हाउस पर एकत्रित हो गए। जहां योगा गुरु स्वामी अवतार देव में फतेहाबाद की जनता को योग गुरु बाबा रामदेव की छवि दिखती है। उनके निर्देशन में सवा घंटे तक योग की विभिन्न क्रियाओं का अभ्यास किया। योग गुरु ने हर योग क्रिया का अभ्यास कराते समय उस क्रिया के गुणों के बारे में भी जानकारी दी। पूर्व मंत्री रामसकल गुर्जर इस योग शिविर के लिए एक महीने से लगातार लोगों के बीच रहकर खुद योगा गुरु के निर्देशन में योग क्रियाओं का अभ्यास कर रहे थे। इस योग शिविर में आए लोग योगाभ्यास कर बेहद ही प्रफुल्लित नजर आए। सी न्यूज के लिए विजय बघेल की रिपोर्ट।